वेलूट ही वेलती हैनल beauty and lifestyle आज मैंड आपको दिखाने वाली हूं मेरे 9-5 vintage collection में से tribal series में से beautiful beautiful मेरे stud earrings and many more earrings मैं आपको दिखाने वाली हूं vintage earrings tribal earrings और many more जालीदार earrings दिassociने वाले जो की तो देखते रहें यह मेरा एपिसोड और इंजॉई कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए पहले चलते है इस प्यारे से हमारे प्यूटिफुल से यह देखी सकते हैं यह बहुत ही ट्राइबल है और विंटेज कलेक्शन में से यह मेरी फ्रेंड ने मुझे है यह देखिए बहुत खुबसूरत है इसे अभी भी यूज कर सकते हैं लेकिन मैं इसको खराब नहीं करना चाहती हूं और यहां पर नीचे जो है यह रियल वुड का बना हुआ ट्रे है आप देखिए सकते हूं कितना ज़्यादा खुबसूरत है और मैंने पहन रखा है न करत Bennett अंहाऀं सर्द आने वाले कलेक्शन एपिसोड्स में चलिए हम वेस्ट करते हैं और हम सटार्ट करते हैं अपने एपिसोड्स जो कि ए सिल्वर 95 विंटेज ड्राइबल कलेक्शन और यह स्टैडंद फ़र्म में भी है और थोड़े से हूप फ़र्म में भी है और थोड़ इसे जाली फॉर्म में भी है तो यह mix collection में लेकर आई हूँ मैंने सुच एक ही episode में मैं try करूं continue करके यह पूरा episode इसे में खतम कर देती हूँ ओके चलिए हम start करते हैं पहले अपने small small thing से जो की है beautiful से सबसे पहले यह देखिए बहुत ही जादा खुबसूरत है यह जितने भी है आज जो मैं आपको जो भी collection दिखा रहा है real 9 to 5 silver collection में से है यह देखिए बहुत ही tribal beautiful सी yearring है अगर आपको हलके full के पहनने है तो आप इस तरीके से yearring पहन सकते है और यह मैं जल्दी जल्दी आपको दिखा रही है जाली दार में से है बहुत ज़दा खुबसूरत लगते है पहनने के बाद और इस तरीके से यह देखिए यह थोड़े heavy वाले हैं लेकिन जब आप पहनते हो आपने बहुत सारी tribal ladies को अगर आप मिले होंगे तो आपने देखा होगा इस तरीके से यह जो पहनते हैं बहुत ज़दा खुबसूरत लगते हैं तो मुझे तो बहुत पसंद है tribal jewelries आपको तो पता है तो मैं collect करती रहती हूं ऐसी jewelries और बहुत ज़दा खुबसूरत है जो tribe blog होते हैं वो nature के काफी करीब होते तो काफी उनके जो collection में इस तरह के peacock, flower, animal, motive बहुत ज़दा beautiful होते हैं यह यहरिंग पहनने के पाद इतनी ज़दा खुबसूरत लगते हैं यह देखिए आप देखिए कित यह थोड़े हलके फूल के earrings होते हैं जो tribe ladies पहनती हैं और यह मैं आपको tribal collection में दिखा रही हूं बहुत ज़दा खुबसूरत लगते हैं पहनने के बाद और इसकी जो कारी गरी देखिए कितनी खुबसूरत है यह बहुत ज़दा जूले की feeling आती है ना चलिए next जो है यह यह पहले किया उसलिद्गा रस ट्रशाथ तो तो एक भी मिल सकता है कभी-कभी पेर्रा मिल देख लागे लिए फीक मेक Всем सब्सक्राइब जाहते हैं तो अब बीख देखिए करने से पहले हमार बीखे मिलता हैं ओके नेक्स जो है जो छोटी चीज में आपको दिखाने वाली हूं वो है ये वाला ये जो है अगें ये नाक से लेकर जो है आपके नोज में ये एक डाला जाता है फिर आपके कान तक जाता है ये कान में लगा रहता है ये नोज में इस तरीके से पुरी चेन होती है ये मैं हल लगाते हो कान के जो ङो फॉरा सकते हैं अब हुआट और घ्री यह ग्ल्डीर यह इस था चॉता है sexy टॉनीस था दीकिया है था इस तरेके से कान के आप हुआ पर लगा घुन बहुत इस आब घलाने वाले बट यह नाट के बीच में पहनते है ट्राइबल लेडी और अब तो फैशन है तो कोई भी पहन सकता है यह एक और बुंडी मेरे पास है जो मुझे बहुत जादा पसंद है यह देखिए यह टॉर्कॉइस टोन लगा हुआ है यह इस तरीके से उपर से पहनते है लास्ट कान के जो आपके वह होते हैं उसमें आप डालिए बहुत जादा खुबसरत लगते हैं और यह रहा इस तरीके से यह ओपन होता है फिर उसका लेक्स्ट पार्ट जो है इस तरी से आप लगाते हो तो यह रहे छोटे-छोटे हमारे यहरिंग्स जो की हलके फुल के हम लोग पहन सकत है बहुत जादा खुबसूरत लगते है पहनने के पात और आप इसको जो है ट्राइ कर सकते हैं इतने सारे यहरिंग्स को और ब्यूटिफुल लगते हैं नेक्स जो हमारे यहरिंग्स है जो की बहुत ज़दा मुझे बहुत ज़दा पसंद है वो है यह यहरिंग्स यह दिखाई देता है नेक्स्ट है इसे को अप्डरेड करते हुए इससे भी थोड़ा बढ़ा है और यह मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है यह देखिए बहुत ज्छादा खुबसूरत है इसकी कारीगरी देखिए बहुत ज़्यादा इस तरीके से लटकता है और इस तरीके से दिखता है और पहनने के बाद तो बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है फ्रेंज मतलब आगर इसको पहन होगे ना तो आपको ऐसा लगेगा वाव सम्थिंग डिफ्रेंट यह देखे कलर कॉंबिनेशन में भी आपको बहुत मिल जाएंगे लेकिन मुझे ग्रीन कलर बहुत पसंद है ज्वेलरी पर ग्रीन यलो रैड कलर तो चली से आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं अपने इसकी तरफ इसका मेरे पास एक बड़ा भी है बट यह मुझे किसी ज्वेलर ने देखिए इसका सेट में आपको दिखाऊंगे नेक्स्ट एपिसोड में यह सेट के साथ मुझे 925 स्टर्लिंग सिल्फर आया हुआ था तो यह वही है चली आप थोड़ा और आगे बढ़ते हैं मैं आपको दिखाने वाली हूँ जालीदार जो है हमारे कलेक्शन में इसको प पहन के भी मैं बहुत जल्दी दिखाने और यह देखिए इसे कहते हैं जाली वर्क जो कि बहुत ज़्यादा ट्राइब में फेमस है बहुत खुबसूरत लगते हैं हलके फुल के भी पहन सकते हैं यह देखिए यह जो है जादा expensive भी नहीं होते और आप इसे पहन सकते हो और यह जो work होता है यह देखे आप देख सकते हो यह जो silver की तारों को मोड मोड के बनाया होता है और यह बहुत जादा खुबसूरत लगता है चलिए next है again जाली तर बात हुई तो पत्तों की बात तो होगी ही क्योंकि आपको तो पता है जैसे मैंने बता है ट्राइब से होते हैं नीचर के काफी करीब होते तो बहुत सारी इनकी जो jewelry होती है inspired होती है आप देखिए इसकी जो नकाशी है कैसे किस तरह से हैंड से बनाई गई है कितनी जादा खुबसूरत है और फिर इसको हम और भी यह देखिए कितनी जादा ब्यूटिफुल है मुझे बहुत पसंद है jewelry जो 925 silver मुझे ऐसा लगता है कि artificial jewelry से अच्छा अगर हम ऐसी jewelry में इ यह जो है यह बहुत ही जादा खुबसूरत है यह देखिए किस तरह से designing की हुए यह पूरा जो लॉंग है पुरा कान में जाता है आपके और यह जो है कमल इस तरीके से आपके कान में आता है बहुत बहुत ही जादा amazing है उतने हलके हैं ना friends आप सोच भी नहीं सकते हैं बहुत जादा beautiful collection है यह वाला इस तरीके से ओके next है इसी से थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए खुबसूरत इसमें दो यह रिंग साथ में आड की हुई है पहले आप उपर स्टट देख सकते हैं नीचे जो है इस तरीके का अब हम चलते हैं अपने beautiful colorful potions की तरफ इतनी सारी colorful potions में आपको दिखाने वाली हुए जल्दी जल्दी चल्दी स्टार्ट करते हैं कर देते हैं तो मैं कह रही थी कि अगर आपको ट्राइबल यहरिंस का शौक है आप नया capsule बनाने वाले हो देखिए एक दिन में तो नहीं बन सकता आपको बहुत सारी चीज़े विजिट करने पड़ती बहुत सारे वेबसाइट विजिट करने पड़ते हैं फ्ली मा प्यारता प्यारे दिखते हैं और इनको आप काफी प्यूटिफुल तरीके से यूज भी कर सकते हो और पहन भी सकते हैं नेक्स्ट जो है अगैन हार्ट शेप यह है स्टोन इसमें कलर जो है इन्होंने अड़ कि वह पीछे दिखिए पूरी नकाशी की हुई हार्ट शेप मि नेक्स्ट है अगैन पूरे टॉर्कॉइश यह मेरा बहुत ज़्यादा फेवरिट स्टड है आप कह सकते हैं यह जब पीछे जलाया था तो यह पूरा स्टड की तरह ही फील होता है और बहुत ही ब्यूटिफुल है यह देखिए बहुत ज़्यादा खुबसूरत है और इसक ठीक है नेक्स्ट जो है मैं आपको हलके हलके बता रही हूँ कि आप लोग हमेशा मुझे कहते हो आप बहुत हैवी हैवी दिखाते हो यह मेरे 925 सिलवर जो है ट्राइबल कलेक्शन में हलके हलके हैं मेरे लिए तो कितना खुबसूरत है यह देखिए इसी इसको आगे बढ़ाते समय यह है बहुत ब्यूटिफुल है कितना मतलब बहुत ही बारीक काम किया हुआ है छोटे-छोटे यूनों होल्स करके उसमें उन्होंने स्टोन फिक्स किये बहुत ज़्यदा खुबसूरत लगते है नेक्स्ट है अगें बहुत ही ट्राइबल बहुत ज़्यदा कॉमन ट्राइबल लेडिस इसे यूज़ करती है यह हुपस यह देखें बहुत खुबसूरत है इसकी आप यह देखें कितना ज़्यदा खुबसूरत है छोटे-छोटे समालना बहुत मुश्किल होता है यार लेकिन ठीक याब अब कलेक्शन करते हो यह भी आपने देखा हो का बहुत ज़्यदा ट्राइबल लेडिस पहनती है और मेरे ज़्यदा कर जो सिल्वर कलेक्शन आपको ट्राइबल और विंटेज ही मिलेंगे और इस त चोटे-छोटे में अगर आप देखने चाहों यह भी आप देखोगे बहुत सारी स्नेक जो बने हुए हैं रियल गोल्ड का यह बनाया हुआ है स्नेक और इस तरीके से ट्राइबल यॉरिंग है बहुत ज़्यदा अपनी देखा होगा काफी मुवीज में भी देखा होगा इ बहुत ही अच्छी लगती ही पहनने में चली यह हो किया है मेरा ट्रे भर गया है वापस हम इसको क्लीन करते हैं और हम यही बात करते हैं कि आप जब भी 925 सिलवर खरीदें तो ऑथेंटिक जगे से खरीदें ताकि आपको पता हो कि आप क्या खरीद रहे हो और आपको इसका मेरे पास लॉकेट है जो मैं आपको लॉकेट के जब मैं आपको पेंडेंट्स दिखाऊंगी लॉकेट दिखाऊंगी तो कलेक्शन में दिखाऊंगी यह देखिए इतनी खुबसूरत इसकी डिजाइन है और यह देखिए टॉरकर स्टोन लगाया हुआ है बहुत सु क्यों लगते हैं वो मुझे पीछे हुक वाले वह दबाने वाले पसंद नहीं यह रहे है बहुत जदा प्यूटिफूल लगते हैं नेक्स्ट है इसी को थोड़ा आगे बढ़ाते हुए इस तरीके से पूरा ब्लैक ऑक्सडाइज नाइन तो फाइ सिल्वर में हैं आप लेकिन जो है यूँनों भी नाइन टुफाइज सिल्वर है लेकिन यह से उक्सडाइजेशन का प्रोसेस है इसको जादा ऑक्सडाइस किया हुआ है से कम किया हुआ इसलिए से ओके अभी मैं आपको दिखाने वाली हूँ अगें यह तिबितन कलेक्शन में से बहुत ज़द इसके अपने औरो rap करते हों इस तरीके से आपने लम इस तरीके से और इसका यह जो हुआ है कि यह जो है क्येशन है यह बहुत जहादा बेसिक ट्राइबल क्लेक्शन में से हैं आप देख सकते हो कि यह जो हमारा बहुत मतलब बेसिक मतलब हर-hari ट्रैबल लेडी के पास इस तरह के नकाशी वाले यहरिंग जरूर से जरूर से होंगे और आपको पसंद है बहुत लेडी के फुल के प्राइबल विंटेश पहनने तो इस तरीके से पहन सकते हो नेक्स्ट जो मैं आपको दिखा रही हूं वह भी बहुत ज़्यादा कॉमन है मिल जाएंगे आपको काफी जगे यह दिखिए इसमें अलग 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 आपको यह भी मिल जाएंगे यह लाइक इसे इसमें कम अल है तो आपको रोज मिल जाएंगे यह अलग टाइब के फ्रूट से मिल जाएंगे फ्लावर्स भी मिल जाएंगे यह आपको काफी मिल जाएंगी और काफी ब्यूटिफुल भी लगती है इस तरीके की नेक्स जो है अगर आपको थोड़े और ज्यादा ही उभर के डिजाइन दिखने वाली थी तो इस तरह थोड़ा और बोल्ड भी देख सकते हो इस तरीके से पूरा का पूरा रोज पूरा का पूरा कम फ्लावर इस तरीके के भी आपको मिल जाएंगे तो आप यह जो आप मैं आपको दिखा रही हूं यह आपको अगर थोड़ा सा धूटोगे मार्केट में भी या आप थोड़ा मुझरार्थ साइड में ट्राइबल जगे जाओं तो आपको मिल जाएंगे कि देखिए यह मु जलते नहीं है छोट छोटे होते तो निकल जाते हाथ से फिर कानों से गिर भी सकते हैं नेक्स अगें जो स्टाइड की में बात कर रही हूं वह बहुत ज्यादा खुबसूरत से स्टाइड है और वह डिफरेंट शेप्स में आपको देखिए आपको ट्राइंगल में मिल सकत है यह अगें इनैमल किये हुए पेंट किये हुए बहुत ही ब्यूटिफुल खुबसूरत से स्टाइड है और इस तरीके से आप भी ले सकते हो और यह 925 रियल सिल्वर में है तो अगर आप चाहते हो कि आप अपना आर्टिफिशल जोल्री में नहीं इंवेस्ट करना चाहत हो ओके नेक्स जो भी हमें आपको दिखा रही हुए थोड़े बोल्ड लुक की तरफ चलते हैं जल्दी-जल्दी से वीडियो काफी लंबा हो जाएगा यह कुछ बचे हुए है मैं आपको दिखाना चाहूंगी यह वारे ओके तो स्टार्ट करते हैं बहुत ही ब्यूटिफ इसकी नकाशी कितनी जादा खुबसूरत है तो इस स्टार्ड में यह थोड़े हैवियर स्टाइड में जैसे हमारी नानी पहनती थी या दादी पहनती थी उस टाइप का यह है बहुत ही खुबसूरत लगता है अगर आप इसको पहनना चाहो तो आप पहन सकते हो यह से बड़े वाले बट यह भीस दितों में बहुत हैवी लग रहे हैं बहुत ही हल एक इस तरीके से बीर इस वह बाले उससे हो सबसे बेस जो मुझे आज तक मेरे कलेक्छन मेकली क Wagly ठीयूरत में गफ्वालाइद और पहलो चीज़ को कॉसला थी करिए नहिस ही क्णकी is बहुत ज़्यादा खुबसूरत है बहुत ब्यूटिफुल स्टैड है इसकी स्टोरी यह थी कि मैंने आपको प्रॉमिस कहता है मैं आपको जरूर बताऊंगी जब मैंने इसको जब किसी विंटेज महीला से मैंने यह लिया था तो उन्होंने मुझे कहा था कि मुझे पता नही कि इसमें कितने सिलवर मिक्स है और कौन से मिक्स है ये दो पूरा ना बेंने बता नहीं सब्सक्राइब कि यह कहां 만들어 National Suppsy हुआ धी का है और मैंने का यार मुझे से दे दो और मैंने मैंने उनंको काफी पैसे दिय मैं ने उनसे चेक भी कराई है काफी पुराना बहुत ही जादा ऑथेंटिक ट्राइबल टोपी टोपी इसे कहते है इस तरीके से यह देखिए आप खुद आपको पता चल जाओ कितना जादा ओल्ड है और ट्राइबल है बहुत ही जादा खुबसूरत है बहुत यह देखिए पहनने के बाद तो मजा ही आजाता है नेक्स्ट है अगैन अब हम चलते हैं थोड़े से ऐसे की तरफ जो की है थोड़ा भी इन में कलर एड़ कर दिया है और इसको थोड़ा फ्यूजन बना दिया है तो उस टैप के हम इसके उपर चलते हैं यह देखिए बहु देखेगा यह नेक्स्ट जो है अगेन इसको और भी ज्यादा अगर है एड़ करवा लेते हो थोड़ा और व्यूटी यह देखिए फ्यूजन आज कल करें हमारा फ्यूजन जो है यह पूरा का पूरा नाइन तुफाइश सिल्वर है और यह देखिए कितना ज्यादा खुब इस तरीके से और वैक सैड इसका इस तरीके से हैं बहुत यह ब्यूटिफुल स्टैट है बहुत दख नेक्स्ट जो है अगेन यह अफगानी क्लास कलेक्शन में से यह भी स्टड नहीं कह सकते है बस उसको थोड़ा सा नीचे बहुत डिफरेंट कलर है पिंकिश कलर है बहुत अधा खुबसरत लगता है पहनने के पाद पिंक कलर और यह देखिए मैं जब इसको पहनते हूं इसमें यलो ग्रीन आपको जो कलर चाहिए बहुत अच्छा प्यॉर सिल्वर नेक्स्ट है अगें इसमें तोड़ा और हेवी में मैं आपको दिखाना चाहूंगी खुबसूरत ब्यूटिफुल इस पीस देखिए आप कितना ज़्यादा खुबसूरत ब्लाक स्टोन लगा हुआ है यहां पर गोल्ड रियल गोल्ड का इन्होंने काम किया हुआ यहां पर पुरे मोती लगे हुए है कितना ज़्यादा खुबसूरत तयारी है और दिखें पीछे से ऐसा है यह जो है यह पूरे मैंगो कलेक्शन मैंगो का सीजन चल रहा है अभी और यह मैंगो कलेक्शन इन्होंने इंटोड्यूस किया हुआ है यह मैंने मौल से वेबसाइट से लिया था मौल के वेबसाइट से यानि जो मौल में इसकी शॉप थी इनके वेबसाइट भी था तो मैंने वहां से लिया था यह बहुत ज़़दा खुबसूरत है मैंगो कलेक्शन नेक्स्ट है जो बहुत ज़़दा फ्यूजन आज कल चल रहा है यह है यह वाला बहुत ज़़दा खुबसूरत है पूरा का पूरा स्टोन लगे हुए है और इस तरीके से आप इसको पहन होगा यह पार्टी स्टड है पूरा पूरा नाइन तुफाइ सिल चलिए इस एपिसोड का लास्ट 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 यह रिंग मेरा बहुत ज़़दा फेवरेट है और चलिए मैं आपको दिखाई देती हूँ इस ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल स्टड जो की बहुत ज़़दा खुबसूरत है आप देखें नाइन तुफाइ सि पास से देखें इसमें जो काम किया हुआ है ना बहुत ब्यूटिफुल है यह देखें है ना मज़दार येस बहुत ज़़दा खुबसूरत है आपको ये सारा कलेक्शन देखें मजाया होगा तो मैं आपसे मिलूंगी बहुत ही जल्दी और बहुत ही फास्ट आपको नए एपिसोड में और आपको इसी तरह से एंटरें करूंगी इसी तरह से मैं आपको बहुत जारे बहुत जारे मेरे कलेक्शन दिखांगी मुझे प so stay tuned see you bye-bye